Hello friends, welcome back to Swad aur Sehat. आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ मैंगो बनाना आइसक्रीम की रेसिपी, जो बहुत ही टेस्टी है, साथ ही बनाने में बहुत आसान है। तो चलिए देरी नहीं करेंगे, आइसक्रीम बनाना शुरू करेंगे। तो ये आइसक्रीम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो आम लिए हैं, दो केले लिए हैं, एक कप चीनी ली है और एक कप मलाई ली है। नॉर्मली जो हम दूध गर्म करते हैं घर में, उस पर जो मलाई आती है वही मैंने इकट्ठा करके ली है। और आम मैंने यहाँ पर सफ़ेदा आम लिया है। अब मैं एक जार ले रही हूँ और जार के अंदर ये जो केले और आम हमने लिए हैं, इसके छोटे-छोटे पीस कट करके डालेंगे। आप केसर आम भी ले सकते हैं। अगर आप केसर आम ले रहे हैं तो उसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा, और अगर केसर आम आपके पास में नहीं है तो आप ये वाला सफ़ेदा आम भी यूज़ कर सकते हैं। तो आम और केला को मैंने अच्छे से कट कर लिया है और अब इसका हम एकदम फाइन पेस्ट तैयार करेंगे। तो मैंने इसमें यहाँ पर चुटकी भर कलर डाला है, फूड कलर जो होता है वो डाला है मैंने इसमें, ताकि इसका जो कलर है वो बहुत बढ़िया आए। अगर केसर आम हम लेते हैं तो हमें कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और अगर सफ़ेद आम ले रहे हैं तो थोड़ा सा कलर ऐड कर लें, और अगर आप नहीं ऐड करना चाहते हैं कलर तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं इस पार्ट को। और कलर डालने के बाद में इसको एक दो राउंड और चला लेंगे ताकि कलर जो है पल्प में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए फूड कलर डालने के बाद में ये जो मैंगो पल्प है इसका कलर बहुत ही बढ़िया आ गया है। अब जिस भी कंटेनर में हम आइसक्रीम जमाएंगे उसमें ये पल्प जो है उसको छान कर ले लेंगे। छान मैं इसलिए रही हूँ ताकि अगर कोई भी लम्प्स रह जाएं या कोई भी मैंगो का रेशा रह जाए तो वो छन जाए। हालांकि देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्प्स नहीं निकले हैं, कोई भी रेशा नहीं रहा है आम का। एकदम फाइन, एकदम स्मूथ पल्प जो है वो बन करके तैयार हुआ है। तो छान लिया है मैंने मैंगो पल्प को। और अब इस कंटेनर को थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि कोई भी एयर बबल्स हैं वो रिमूव हो जाएं। और बस ढक्कन लगा करके इसको लगभग आठ दस घंटे के लिए हमें फ्रीज़र में रख देना है, या फिर आप इसको ओवरनाइट रेफ्रिजरेट कर लें। तो रात भर मैंने इसको रख छोड़ा था फ्रीज़र के अंदर, और अब चेक करेंगे हमारी आइसक्रीम कैसी बनी है। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से हमारी आइसक्रीम जम चुकी है। और मैं आपको चम्मच से निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी स्मूथ हमारी आइसक्रीम बनकर के तैयार हुई है। और बिल्कुल थोड़े से इंग्रेडिएंट्स में घर पे जो भी हमारे ये इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल होते हैं उन्हीं से हमने ये आइसक्रीम बनाई है। और फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो बनाना स्किप कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो केवल मैंगो के पल्प से भी आइसक्रीम बना सकते हैं, मैंगो आइसक्रीम बन जाएगी, बच्चों को बहुत पसंद आएगी।
तो ज़रूर बनाइएगा आप भी आइसक्रीम और खिलाइएगा अपने बच्चों को। और आपको कैसी लगी, कैसी बनी आपकी mango banana ice cream, comment box में कमेंट करके अपनी रिव्यू शेयर कीजिएगा मेरे साथ में। तो ये थी फ्रेंड्स आज की रेसिपी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.